हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आज हम लोग बात करने वाले हैं pathanabhiyan की आपकी गतिविधि पत्रक जो कक्षा आठ की है और तिरसठ नंबर की जो ये कार्यपत्रक है, दिनांक क्या है, पन पाँच चार दो हज़ार बाईस। यहाँ आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है।
चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। इसमें दिया गया सिया और Sahar की कहानी। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। सुनो आज की ताज़ा खबर, पास हो गई सिया, नई नई लेकर आई पुस्तक दी कक्षा में उन्हें दस्तक। एक काम अब तक किया नहीं है, नए पेन तो लिया नहीं है। एक गए दोनों मिलकर बाजार, प्रश्न आए मन में हजार। देखो पहला प्रश्न क्या है, पहला प्रश्न जो इनके मन में आया वो क्या आया, एक दुकान से सिया ने दो पेन लिए, नीले पेन के पैकेट का मूल्य दस रुपये पाँच पचास पैसे छपा था। काले पेन के का मूल्य जो है वो पंद्रह रुपये चालीस पैसे अंकित था। सिया ने कुल कितने राशि दी? तो नीले पेन का मूल्य कितना हुआ दस रुपये चाल पचास पैसे और काले पेन का मूल्य कितना हुआ पंद्रह रुपये चालीस पैसे। तो अगर दोनों को जोड़ दिया जाए दस रुपये पचास पैसे प्लस पंद्रह रुपये चालीस पैसे तो बराबर कितना आएगा, पचास पैसे चालीस पैसे नब्बे पैसे बना देगा और दस और पंद्रह पच्चीस पैसे बना देगा, पच्चीस रुपये क्या है नब्बे पैसे हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। आगे दिया गया है Sahar ने तीन पेन खरीदे क्रमशः पाँच रुपये अस्सी, पंद्रह रुपये अस्सी पैसे, बीस रुपये पच्चीस पैसे, पच्चीस रुपये पचहत्तर पैसे अंकित था। Sahar ने कुल कितनी राशि दी? तो बच्चों इसमें क्या करोगे, इसमें आप ये करोगे पंद्रह रुपये अस्सी पैसे, बीस रुपये पच्चीस पैसे प्लस पच्चीस रुपये पचहत्तर पैसे जोड़ दो। जोड़ते ही कितना हो जाएगा पचहत्तर और पच्चीस कितना हो जाएगा बेटा आपका सौ, सौ और अस्सी कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी का अस्सी यहाँ पे लिख दो अस्सी पैसे, एक रुपये यहाँ चला जाएगा। पंद्रह पाँच और एक सौ छः, छः और पाँच ग्यारह का एक हासिल गया एक, दो दो चार दो छः, इकसठ रुपये अस्सी पैसे उसने क्या करे होंगे बेटा दिए होंगे। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं क्या दिया गया है। अगला प्रश्न है बेटा यहाँ पर कि सह को दो कहानियों की पुस्तक दिखी, एक पुस्तक की कीमत तीन सौ तीस रुपये पचहत्तर पैसे थी और दूसरी की तीन सौ उनतीस रुपये साठ पैसे अंकित थी। दोनों पुस्तकों का मूल्य कितना होगा? तो आप देखोगे तीन सौ तीस रुपये पचहत्तर पैसे, तीन सौ उनतीस रुपये साठ पैसे, जोड़ दो इनको, यहाँ कितना आएगा पाँच तेरह का तीन हासिल आया एक, दस का जीरो हासिल आया एक, छः और छः, यहाँ पर हो गया डॉट, रुपीज़ में ये उत्तर हो जाएगा छः सौ साठ रुपये पैंतीस पैसे। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया। ठीक है, सिया और Sahar ने कुल कितने रुपए खर्च करे? देखो भाई यहाँ पर आपको दिखेगा कि उसने क्या करा है, दो पुस्तकें, कहानियों की पुस्तकें दिखी, पुस्तकों पर इतना मूल अंकित था, दोनों पुस्तकों के लिए कितना। तो देखो आपने यहाँ पर एक उसने तीन सौ साठ रुपये, ठीक, और पैंतीस पैसे यहाँ खर्चा करे, और इसके ऊपर इसने कितने करे हैं, इसके ऊपर इसने करे हैं यहाँ पर जाके साठ रुपये, कितने करे थे यहाँ पर बेटा। तो बच्चों आप यहाँ पर देखोगे कि इकसठ रुपये अस्सी पैसे Sahar ने पेन में खर्चा करे, ठीक है, तीन सौ तीस रुपये, ठीक है, पैंतीस पैसे उसने खर्चा करे, सॉरी तीन सौ तीस बता रहा हूँ, छः सौ साठ रुपये पैंतीस पैसे उसने पुस्तक में खर्चा करे और पच्चीस रुपये नब्बे पैसे जो है खर्चा किए। कुल कितना हो जाएगा पाँच, हाँ, और यहाँ पर कितना हो जाएगा नौ तीन बारह, बारह और आठ बीस का ज़ीरो हासिल गया दो, दो और बेटा आपका एक हो जाएगा तीन, तीन और पाँच आठ, बारह और चौदह का चार हासिल आया एक सात, ठीक है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा सात सौ अड़तालीस रुपये पाँच पैसे। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया। आगे दिया गया सिया और Sahar ने कुछ और वस्तुएं खरीदी। चलिए नीचे जमा राशि की मदद से उनका हल निकालते हैं। जैसे आपका कितना हो गया बारह रुपये सात पैसे और बारह रुपये सात पैसे प्लस पाँच रुपये दस पैसे या एक पैसा। <coughs> देखो यहाँ पे कितना आ जाएगा सात, यहाँ एक, यहाँ सात और यहाँ एक। इसी तरीके से यहाँ देखो, यहाँ हो जाएगा चौदह रुपये, यहाँ ज़ीरो पॉइंट नौ पाँच, तो नौ पाँच यहाँ आ जाएगा और चौदह यहाँ आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या है यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताइए, वीडियो लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करिए। धन्यवाद बच्चों।